मेरे हिसाब से तो CBI ठीक थी क्योंकि CBI अपने पूरे साक्ष्य के साथ वहाँ पर मौजूद थी और जहाँ तक उनको सपोर्ट करना चाहिए था CBI की जितने भी सवाल थे पूछताछ थी
मतलब राजीव रा, रा, पुलिस कमिश्नर को CBI का सा, साथ देना था।
राजीव को साथ देना चाहिए।
तो ठीक है,
तब से तो CBI सही है।
CBI सही है। क्यों?
क्योंकि जो भी ये कानून के तहत हुआ है, ये ये सारा जो मुद्दा है वो राजनीति की राजनीति को देखते हुए क्या है, क्योंकि लोकसभा के चुनाव आने वाले हैं। ये मुद्दा निकाला जा रहा है कि ममता ने ममता धरने पे बैठी, इसके साथ ही उन्होंने सारे जितने विपक्षी नेता हैं सारे सारे आज कल में सारे वहाँ पे पहुँच गए और सारे एकजुट होके मोदी के मोदी के खिलाफ सारे लड़ने वाले हैं।
तो
मेरे हिसाब से तो CBI सही है क्योंकि CBI सेंट्रल के अंदर आती है और जो पुलिस कमिश्नर है जो ये चिटफंड मामले घोटाले में है इसमें जो ममता बनर्जी ने अपना रुख अपनाई है वो बहुत जो धरने पर बैठी है वो बहुत गलत कर रही है वो, क्योंकि जो चिटफंड घोटाला था उसमें CBI को नोटिस दिया गया था जांच करने के लिए, उस पर कमिश्नर के पास इसलिए गए थे CBI कि मैं उनको कुछ वो मेरे हेल्प करेंगे जांच करने के लिए, लेकिन वो तो हेल्प नहीं किए और उनकी धर उल्टी जाकर वो धरने पर बैठ गए हैं।
तो आपके हिसाब से क्या उन्हें इस जांच में सहयोग करना चाहिए था?
बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पे पुलिस कमिश्नर को CBI के साथ में आकर के उनको जांच में सहयोग करना चाहिए था, बल्कि वो सहयोग ना करके उल्टी ममता बनर्जी के साथ जाकर वो धरने पर बैठ गए।
मुझे लगता है चूँकि स्टेट गवर्नमेंट के पास ये पावर रहती है कि जब भी CBI उनके पास आती है तो पहले वो परमिशन देती है, तभी जाके CBI फिर कुछ कार्रवाई कर सकती है। तो इसमें मुझे लगता है कि स्टेट गवर्नमेंट या जो स्टेट गवर्नमेंट की जो पुलिस है वो इस इसमें मुझे सही लग रही है।
धरने पर बैठना एक नेता का तो सही हो सकता है, लेकिन एक मुख्यमंत्री का धरने पर बैठना गलत है। क्योंकि अगर जो ममता बनर्जी हैं पहले भी धरने पर बैठ चुकी हैं, लेकिन उस टाइम वो मुख्यमंत्री नहीं थी। तो अगर आपको मांगे मनवानी है उस लिए ठीक है, लेकिन दूसरी बात यह है कि अगर CBI की बात करें तो CBI पश्चिम बंगाल में गई, जहाँ तक पश्चिम बंगाल की बात है वहाँ पे पुलिस एस्टेब्लिशमेंट एक्ट 2016 जो लगा हुआ है उसके एक्ट के थ्रू आप बिना परमिशन लेके नहीं कर सकते किसी पे। लेकिन बात यह है कि CBI भी बिना किसी सबूत के चली गई। वो ये कह रहे हैं हालांकि कि उन्होंने नोटिस भेजा था लेकिन उन्होंने नहीं किया, लेकिन उनका यहाँ तक गलत है।
अगर वो इतनी ही पाक साफ है फिर उन्हें CBI से डरना कैसा, क्यों डर रही हैं वो? क्योंकि CBI जैसी इतनी बड़ी वो जांच एजेंसी है, उस ऑफिसर्स उसको रोक लेते हैं, ये तो एक प्रकार से अपमान है। हम उस न्याय पे भरोसा नहीं है हमें। अगर हम सही हैं तो हमें क्यों धरना प्रदर्शन करना है? हम उनको उनकी कार्यवाही करने दें, हमें डर नहीं है। सच को कैसी आँच है? और वो धरना प्रदर्शन करके ये शो कर रही हैं कि हाँ हम डर रहे हैं। हम।
ये सब कुछ सियासी ड्रामा है जो लंबे समय से और समय समय पर होता आया है। फिर अब जैसे कि चुनाव आने वाले हैं, चुनाव आने से पहले ये तो करना ही है। जितने भी मोदी के विरोधी हैं, चाहे गठबंधन कर लें या इस तरीके के ड्रामेबाजी कर लें, ये कुछ नया नहीं है, ये हमेशा से करते आए हैं और ये सब सारा सियासी ड्रामा ये सब फेल हो जाने वाला है।